अजमेर में मंगलवार को प्रदशन कर रहे बेरोजगारों को प्लिस ने डंडे मार कर खदेड दिया इस दोरान राजिस्थान बेरोजगार एकिकरत महासंग के प्रदेश अध्यक्ष उपेन यादव समेथ एक युवा को हिरासत में लिया गया दरसल बेरोजगार युवा अपनी मांगों को लेकर राजिस्थान लोग सेवा आयों के बहार प्रदेशन कर रहे थे बेरोजगारों की मांग थी कि पेपर लीक मामले की जाच सीबियाई से कराई जाए साथ ही स्कूल लेक्षर एक्जाम का रिजल्ट जारी किया जाए जारी किया जाए क्योंकि रीट की एक्जाम से पहले क्योंकि शहजा लोगों का चाहिन हो जाएगा तो चाहिए लोग रीट में नहीं जाएंगे जो फर्वदी में आई जूत होने वाली है इसका अनुदेशक बड़ती की फाइल नियम अप्रोल के लिए आई हुए उसको ब लेकिन हम मांगों के लेकर आज हमने प्रदेशन किया है लगातार पूरे प्रदेश में हर जिले में यू आक्रोस महारेली निकार रहा है विदान सबागा गहराव भी किया था और जब तक यह नहीं जाता तब तक हमारा सब्सक्राइब को चलता रहेगा में कॉंग्रेश को कहना चाहूंगा कि कारेपध अर्वियोंगर साहर को कि विद्वार आप बता दीजिए उस यह दभाकों कियो दबा दिया गया अधो कुल आसा कुई नहीं पाया सेगिंड गेंट में जीदकी चावियों के पास होगी जाती और दम के आधार पे चुनाओं नहीं वे पेपर लिक्म मुक्त राजDINGस्तान के लिए और रोजगार के लिए चुनाओंगे जिस्सकी सुरुवात हमने कर दी पूरे राजwide निटा ले दर्णा यह अभी रूज़ार चातर संगा आयोग मैं इस बजट में सरकार कोशना करें कि यह अब नेताओं का वह आप में चार साल तक हमारा वह बेश दिया लेकिन वोट की चोट हमारे पास है इसलिए अभी मैं निवदिन करना चाहे हूं हम कॉंग्रेस पार्टी मुख्यमंत्रीशी के खिलाफ नहीं है यह दियोओं को न्याई मिलता है पेपल लीग माफ्यों का खात्म होता है वो जेल में डाला जाता है और समय पर जैसे स्कूल व्यक्या था बढ़ती प्रिक्षाओं का परिणाम समय पर आता है समय पर रोजगार मिलता है तो हम लोग साथ है और नहीं नहीं मिलता है तो हम बगाउत कर चुके हैं यानि कि वोट की चोट करेंगे और आक्रोस यहों का सड़कों पर उतर चुका है